Hello guys, आज हम देखेंगे ना कि शुरुआत में मैंने जब ट्रेडिंग शुरू किया था उस समय बहुत कुछ मैंने जो गलती किया था उस गलती से आपसे बहुत कुछ मदद हो जाएगा आपको सीखने में, क्योंकि मैंने जो मिस्टेक किया है आप कम से कम वो रिपीट तो नहीं करेगा, इससे आपको बेनिफिट ही होगा। तो उन सारी चीज़ों को थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं। देखो ये कोई स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं है, ना ही मेरे पास कोई स्क्रिप्टिंग है, ना ही मेरे पास कुछ है। मैं सीधे डायरेक्टली आपसे शुरू करूंगा और उस फेजेस में पहुंचने की कोशिश करूंगा कि जहां तक आपको मार्केट का अंडरस्टैंडिंग। जब से मेरा सबसे पहला जो गलती हुआ पड़ा वो हुआ था कि मैंने कैपिटल को बहुत बड़ा यूज किया, क्योंकि मैं करता था एक मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में वर्किंग, तो मेरी सैलरी बहुत ज़्यादा होने की वजह से मेरे पास सेविंग भी थोड़े से अच्छे थे एंड उस सेविंग को मैंने एक ही साथ मार्केट में यूज कर लिया। पहली बार मैंने मार्केट में पूरा कैपिटल को डाला लगभग दो हज़ार, टू थाउजेंड फोर्टीन में, फोर्टीन के आसपास, लगभग 14 के I think, थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। मैंने उस समय मार्केट में डायरेक्टली 7 लाख रुपीस इन्वेस्ट किया। ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी कि मैंने डायरेक्टली बड़ा मनी मार्केट में इन्वेस्ट किया और उस वजह से मेरा जो लॉसेस था वो भी उसी हाई लेवल के आसपास हुआ। I think मेरा लॉस उस समय अगर मैं अगर एंट्री 50,000 से करता तो मेरा लॉस 50,000 होता और मैं सीखने पे चला जाता, लेकिन कैपिटल थोड़ा सा ज्यादा था और उस कैपिटल पे मेरे पास लॉसेस भी ज्यादा होने लगे, क्योंकि कैपिटल ज्यादा है तो लॉसेस भी ऑब्वियसली ज्यादा हो जाएंगे, क्योंकि मैं क्वांटिटी साइजिंग ज्यादा ले रहा था। इसी वजह से मेरे पास जो लॉसेस होने की जो प्रायोरिटीज होने वाली वो हमेशा बढ़ गई। जो लॉसेस की जो मेरे रिस्क मैनेजमेंट था वो कभी हुआ ही नहीं, क्योंकि मेरे लॉसेस का मतलब मुझे 50,000 का लॉस हुआ है तो उसको रिकवर करने के लिए मैं और क्वांटिटी ले रहा हूँ, 1 लाख का लॉस हो रहा है तो मैं उसको रिकवर करने के लिए और क्वांटिटी ले रहा हूँ, 2 लाख का लॉस हो रहा है उसको रिकवर करने में और क्वांटिटी ले रहा हूँ। सो इस वजह से मेरा जो कैपिटल है वो खत्म होते होते 6 महीने भी नहीं लगे। मतलब 7 लाख का कैपिटल मैंने खत्म करने के लिए 6 महीने भी नहीं लगाए, उसके पहले पहले मैंने कैपिटल खत्म कर लिया। तो मेरा सबसे बड़ा जो मिस्टेक था वो था कि मैंने रिस्क को कभी मैनेज नहीं करना सीखा, क्योंकि कैपिटल मैंने बहुत ज्यादा डिप्लॉय कर दिया। अगर मैं उसी कैपिटल को थोड़ा बड़ा इन्वेस्ट ना करते हुए अगर मैं छोटे कैपिटल से शुरुआत करता तो मेरे लॉसेस छोटे होते, लेकिन मैं बहुत जल्दी ये समझ जाता कि इसमें लॉसेस होने ही वाले और मुझे फोकस कहाँ करना पड़ा है। देखो मैंने जब मार्केट में शुरुआत किया था तो मुझे ये नहीं पता था 7 से 8 साल पहले कि मैं मार्केट में टिक भी पाऊंगा कि नहीं, मैं कुछ कमा भी पाऊंगा कि I don't know, मुझे कुछ नहीं पता था। लेकिन मैं आया था, मैं आपको एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक बता देता हूँ। मैं आया था मार्केट में बस एक ही कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए, उसका नाम था विनती ऑर्गेनिक्स। लेकिन मैं उस कंपनी में इन्वेस्ट किए ओनली 10 स्टॉक्स और उस समय वो कंपनी ट्रेड करती 1300 रुपीज में। मतलब 10 स्टॉक 1300 रुपीज में ट्रेड करते मैंने ओनली 13,000 का विनती ऑर्गेनिक्स शेयर को बाय कर लिया। और मैंने सटर फटर ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया, जैसे वेंकीज में किया, एस बैंक में किया, फिर मुझे लगता है मैंने ब्रिटानियाज में किया। ब्रिटानिया में मैंने 2 क्वांटिटी ले रखी, जो अच्छे नहीं थे उसमें मैंने ज्यादा नहीं लिया, जो अच्छे थे मैंने उसमें बहुत कम क्वांटिटी ली, जो अच्छ-, जो बकवास स्टॉक थे मैंने उसमें ज्यादा ले ली। लाइक that की एस बैंक मैंने एकदम टॉप पे बाय किया था, 3.5 लाख के शेयर बाय किए।
कैपिटल खत्म होने के बाद मैंने और भी कैपिटल ऐड किया और उसके ऊपर मैंने शेयर बाय किया। अब मैंने उस समय, आप सबको पता है कि ऑप्शन ट्रेडिंग का जो बोलबाला हुआ है ये पिछले तीन चार सालों में हुआ है। उसके पहले ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में कोई ज्यादा बात भी नहीं करता था, तो मुझे भी जितना पता था वो उतना ही पता था कि स्टॉक्स में ट्रेडिंग किया जाता है, निफ्टी और banknifty ऑप्शंस में ट्रेड किया जाता है। I don't know सात साल पहले इतनी बात चीजें। हाँ, निफ्टी और banknifty के बारे में मुझे पता है, मैं उनको पीछे देख रहा हूं, उनको समझ रहा था, सब कुछ चीजें हैं, लेकिन ऑप्शन में ट्रेडिंग होता है ये बिल्कुल नहीं पता था। मैं फ्यूचर में ट्रेडिंग जरूर करता था banknifty में, मैं फ्यूचर में जरूर ट्रेडर, लेकिन ऑप्शन के बारे में इतनी ज्यादा चीजें कहीं पता नहीं थी। ऑप्शन के बारे में Youtube पे इतने ज्यादा वीडियोस अवेलेबल नहीं थे, कहीं पर भी इतना ज्यादा डेटा था ही नहीं कि वहां पर मैं समझ जाऊं कि मुझे सीखने के लिए कुछ ज्यादा मिल जाता। मैंने जब मैंने सबसे बड़ा लॉस देखा, एक विनती सॉरी उज्जीवन फाइनेंस में मैंने सबसे बड़ा लॉस देखा उस समय, एक ही ट्रेड में मैंने लॉस देखा, जो देखा मैंने वन लाख फोर्टी थाउजेंड का। मेरे पैर के नीचे से जमीन खिसक गई थी, मैं सो नहीं पा रहा था, मैं सांस नहीं ले पा रहा था, मैं चैन से रह नहीं पा रहा था। मैं जॉब करता था, मेरा जॉब पे मन नहीं लग रहा था, मैंने जॉब पे पांच दिन छह दिन का छुट्टी ले लिया। क्यों, कैसे करूंगा यार, पॉसिबल ही नहीं है, मेरा मन ही नहीं लग रहा है काम करने के लिए किसी भी रीजन की वजह से, तो मैं कैसे ट्रेड कर पाऊंगा, मैं ट्रेड कर ही नहीं सकता। मेरा कहीं पर भी मन नहीं लग रहा था, मैं बार बार उसी फेजेस में चल रहा था। क्यों? क्योंकि एक ट्रेड में सोच के देखिए, आठ साल पहले 2024 शुरू होने वाला है, आज सात आठ साल पहले मैंने मार्केट में एक लाख चालीस हजार का लॉस किया था एक स्टॉक्स में। मैंने फ्यूचर बाय किया था एक कॉल टिप की वजह से, कॉल की वजह से। मुझे कॉल आया बेंगलोर से, उन्होंने बोला आप उज्जीवन फाइनेंस को बाय कर लीजिए, हमें आपको कोई चार्जेस देने की जरूरत नहीं है, आप पहले पैसे बना लीजिए फिर उसके बाद हमें दे देना। उन्होंने मुझे उज्जीवन फाइनेंस को बाय करने के लिए बोला। उज्जीवन फाइनेंस एकदम टॉप पे था, तब उज्जीवन फाइनेंस उन्होंने बोला कि आप बाय कर लो, मैंने बाय कर लिया। फ्यूचर, उसने बोला मुझे फ्यूचर के पांच लॉट ले लो, लेकिन मैंने एक बार सात लाख का लॉस हो चुका था, अब तो हिम्मत बची नहीं थी, तो मैंने लिया वहां पर एक ही लॉट, लेकिन एक ही लॉट वहां पर था सिक्सटीन हंड्रेड का। तो एक एक पॉइंट में मतलब एक रुपीज भी उज्जीवन फाइनेंस ऊपर नीचे करेगा तो सोलह सौ रुपीज माइनस में होते चले जाएंगे। तो ऐसे करते करते मुझे उसी दिन पे साढ़े पांच हजार का प्रॉफिट दिखने लगा, और उस प्रॉफिट के ऊपर मैं जब ट्रेड करना प्रॉफिट दिखने लगा तो मेरे मन में आने लगा कि भाई प्रॉफिट हो चुका है, लेकिन उनको भी तो चार्जेस लेने हैं। उन्होंने बताया था कि पैसा तो देने नहीं है, लेकिन उनको पता है कि हम तो अगर प्रॉफिट हुआ तो पैसा तो लेना है। तो उन्होंने बोला कि नहीं, साढ़े पांच हजार में नहीं निकालना है सर, आप होल्ड कीजिए, ये और ऊपर चला जाएगा, बीस पच्चीस हजार का तो प्रॉफिट आएगा तब निकालेंगे हम, क्योंकि प्रॉफिट तो आ रहा था, मैं तो मोटिवेट हो रहा था, उसको पता था। अब क्या हो चुका था, अब अगर उस समय प्रॉफिट ज्यादा होता तो मुझसे दस हजार मांग लेते, लेकिन पांच हजार पे जब प्रॉफिट में था उसी दिन पे उज्जीवन फाइनेंस क्लोज हुआ माइनस में आकर, और उसने मुझे बताया होल्ड करो कल ये ऊपर ही जाएगा। अब मुझे मार्केट का एम भी पता नहीं है, मार्केट ऊपर ट्रेंड ये वो कुछ भी पता नहीं है, तो मैं क्या करता, मैंने किया होल्ड, और उसी स्टॉक को मुझे उन्होंने उतना होल्ड करवाया, इतना होल्ड करवाया, सर रुको कुछ नहीं ऊपर आएगा, सर रुको कुछ ऊपर नहीं आएगा। आठ दिन मुझे बस ऐसे होप देते रहे, नौ दिन के बाद उन्होंने मेरा कॉल उठाना बंद कर दिया।
मतलब मेरी बात खत्म। अब मुझे कोई मदद करने वाला था नहीं। मैं दस लोगों को कॉल किया जो आज Youtube पे जो उतने टाइम से थे, आज जो भी है लोग, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूंगा, मैंने उनको कॉल किया पर्सनली। मैंने उनको पूछा कि मैं ऐसे ऐसे जगह पर फंस चुका हूँ, क्या मुझे मदद करोगे, या करोगे? सबने मेरे फ़ोन कट कर दिए, सबने मेरे फ़ोन कट किए। मैंने बोला कि आप मुझे कितनी चाहिए फीस दे लो, लेकिन मुझे सिखाओ, इस चीज़ में बताओ। किसी ने भी रिस्पॉन्ड नहीं किया। क्यों? क्योंकि उनको मार्केट आता तो मुझे भी दिख रहा है, लेकिन आपको जो आ रहा है कि आप मुझे सिखाओगे। उन्होंने बोला कि नहीं, हम आपको स्ट्रैटेजी सिखाएंगे, उस स्ट्रैटेजी से पैसे बना सकते हो। मेरे भाई मुझे नहीं सीखना है यार स्ट्रैटेजी, मुझे नहीं सीखना है स्ट्रैटेजी, मुझे सीखना है मार्केट चलता कैसे है, मार्केट वर्क कैसे करता है, मार्केट में मोमेंटम कैसे आता है, ये चीजें होने के बाद मार्केट में ये क्या होगा, मार्केट अपट्रेंड में जाने के बाद साइडवेज कब होता है, मार्केट डाउन ट्रेंड में आने के बाद साइडवेज कब होने वाला है, इन सारी चीजों को मुझे समझना है। कल मार्केट साइडवेज रहेगा ये मुझे सीखना है, कल मार्केट ट्रेंडिंग रहेगा कि नहीं रहेगा, कैसे देखना है, ये मुझे सीखना था, जो आज मैं आपको बता देता हूं। आपको तो पता है कि मेरी एक्यूरेसी क्या है, किस लेवल तक है, आपको पता है, सब पता है। अब मैं इतना क्यों परफेक्शन हुआ, अब मैं इतना परफेक्ट क्यों हुआ? मैंने सबसे पूछा क्या आप मुझे मार्केट सिखाओगे? उन्होंने बोला जरूर, लेकिन क्या आप जो आप करते हो वो सिखाओगे? ना। उन्होंने बोला ना। तो फिर नहीं देखना है ना, मैं तुम्हें जिस रीजन से देख रहा हूं वो रीजन ही खत्म हो गया, तो मैं क्यों देखूं, क्यों आऊं मैं तुम्हारे पास? अब वही होता है, जब मेरे साथ ये चीजें हुई तो मुझे एक चीज समझ में आ गई थी कि कोई अपना सही तरीका बताने नहीं वाला। तो मैंने सोचा कि अगर मैं मार्केट में कभी पैसे कमा लूंगा तो मैं जिस वजह से पैसे कमा रहा हूं वो तो वजह सिखाई दूंगा, क्योंकि वही तो सीखने के लिए आप मेरे पास भी आ रहे हो ना। आपको भी आज भी वही लग रहा हो ना कि ओमी सर जिस जैसे पैसे बनाते हैं या फिर जैसे मार्केट को अंडरस्टैंड करते हैं वैसे हमें सीखना है। एम आई राइट और रॉन्ग? अब भी क्या अभी कमेंट कर दो, अब भी क्या अभी कमेंट कर दो। क्या यही सोचकर आप मेरे मुझे देखते हो ना, यही सोचकर आप मेरे से सीखने के लिए आते हो ना? तो मेरा काम बनता है आपको मैं वही सिखाऊं जो आप सीखने के लिए आ रहे हो। आपका हक बनता है कि आपने मुझे, मतलब क्या है कि आप शादी के लिए जा रहे हो, शादी लड़की देखने के लिए जा रहे हो शादी में, एक मतलब आपकी शादी होने वाली है और आप कोई लड़की देखने के लिए जा रहे हो, आपको लड़की दिखाई जाती है, एक सोच के देखिए कि एक नाम लेते हैं, रोहिणी नाम की एक लड़की है जिसको देखने के लिए आप जा रहे हो, और आप उसको देखा, आपको पसंद भी आई, लेकिन शादी के लिए कोई कोमल नाम की लड़की आपको दिखा, शादी के लिए खड़ी की जाती है, क्या आप एक्सेप्ट करोगे? ऑब्वियसली नहीं करोगे ना भाई। आपको तो पसंद कोई आई थी, रोहिणी आई थी ना, रोहिणी आई थी, तो कोमल का काम क्या है? आप बोलोगे कोमल क्यों नहीं चाहिए मुझे भाई, ये कोमल हो तो भी नहीं चाहिए मुझे, तो रोहिणी चाहिए। क्यों? क्योंकि मैंने रोहिणी को देख कर आया हूं ना, मैं मैंने रोहिणी को चूज किया है तो रोहिणी चाहिए। ऐसे ही होता है मार्केट में कि लोग क्या करते हैं, आपको सिखाने का ट्राई तो बोलते सिखाएंगे, लेकिन वो चीजें नहीं सिखाते कि जो एक्चुअली में करते हैं। तो मैंने सोचा नहीं भाई, हम ऐसा नहीं करेंगे, हम बस यही करेंगे कि अगर मैं जो कर रहा हूं मैं हर एक चीज सिखाऊंगा। मैंने आज साइडवेज मार्केट क्यों बताया ये मैं स्टूडेंट को बताऊंगा, इसके रीजंस बताऊंगा। कल मैंने कल फ्राइडे के दिन पे मैंने एक स्ट्रैडल क्रिएट किया था मार्केट में, सेलिंग किया था ऑप्शन में, उसके बारे में मैंने क्यों सेल कर रहा हूं इसका डिटेल्स में वीडियो शूट करके उनको दे दिया।
दूसरी बात, मैंने उसमें मैंने कितनी क्वांटिटी ली, कौन सी कौन सी ट्रेड लिए है, कैसे स्ट्रैडल क्रिएट किया है, उस स्ट्रैडल में मुझे कितनी एडजस्टमेंट करनी पड़ी, क्या मैं किस जगह तक उसको होल्ड कर सकता हूं, ये सारी चीजें मैं उनको दिन भर दे, दे रहा था, अपडेट दे रहा था पूरे दिन भर कि देखो आज मॉर्निंग में स्ट्रैडल क्रिएट करने के बाद देखो पंद्रह हजार का लॉस दिखने लगा, बाईस हजार का लॉस दिखने लगा, अट्ठाईस हजार का लॉस दिखने लगा। मैंने होल्ड किया, क्यों? क्योंकि मेरा एनालिसिस था कि मार्केट इसके बीच में आकर जाकर क्लोज करेगा और मुझे प्रॉफिट बनेगा। मुझे पता था मार्केट पांच मिनट के लिए दस मिनट के लिए ऊपर जाएगा। आपको पता होगा कि गुरुवार के दिन, थर्सडे के दिन मैंने आपको एनालिसिस दिया था, उसके बारे में मैंने क्लियर बताया था कल अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो मार्केट ऊपर जाएगा, लेकिन आप उस पर बाय मत करना, मार्केट फेल होकर वापस नीचे आ सकता है। और मार्केट ने वही किया। अब जो लोगों ने मार्केट को बाय किया होगा उस फेजेस में, वो ऊपर जाकर उनका मार्केट नीचे आकर स्टॉप लॉस हिट किए होंगे। अब मेरा तो स्टॉप लॉस हिट हुआ ही नहीं, क्यों? क्योंकि मैंने शॉर्ट करके रखा था, स्ट्रैडल क्रिएट किया था। मार्केट ऊपर गया, मुझे लॉस भी दिखा, लेकिन मुझे पता था ना कि मार्केट ऊपर टिकेगा नहीं, मार्केट नीचे आने वाला है। तो मार्केट नीचे भी आया, मुझे जितना प्रॉफिट दिख रहा था उसके बाद उतने ही प्रॉफिट में मार्केट ने वापस जितना लॉस दिख रहा था वो सारा लॉस जाकर मुझे प्रॉफिट दिखने लगा मार्केट में। अब मैं ये क्यों होल्ड कर पाया? क्योंकि मुझे मार्केट का मोमेंटम पता था कि मार्केट ऊपर जाएगा, फेल होके नीचे आएगा। अगर मेरी बात पे भरोसा नहीं कर रहे हो, जो लोग मुझे नए देख रहे हो उनको भरोसा नहीं होगा, मेरे ऊपर भरोसा करने की जरूरत भी नहीं है। आप जाओ गुरुवार के दिन पे, मतलब एक्सपायरी के दिन पे मैंने जो एनालिसिस आपके साथ शेयर किया है वो एनालिसिस एक बार देखो, फिर जाकर banknifty का चार्ट ओपन करके देखो, फिर देखो समझ जाओगे। मैंने निफ्टी के बारे में, banknifty के बारे में मैंने बता के रखा था कि निफ्टी कल साइडवेज रहेगा, वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा, देख लेना ओपन करके, वही हुआ। अब मैंने इतना परफेक्शन के पास पिछले 200 दिन से भी ज्यादा हुए, लगभग 300 दिन हुए। मैं 200 दिन के ऊपर का डेटा मेरे पास होता है कि मैं आपको क्या एनालिसिस दे रहा हूं, उसका रिजल्ट क्या है। अब मेरे पास सारा डेटा है, मैं उतना राइट क्यों रहता हूं? क्योंकि मैंने कभी स्ट्रैटेजी नहीं सीखी, मैंने कभी भी जाकर मार्केट से शॉर्टकट नहीं चीजें सीखी, ना ही मैंने कभी इंडिकेटर सीखे। मैंने जितना भी टाइम मार्केट में लगाया, सारा का सारा टाइम मैंने मार्केट में अंडरस्टैंडिंग के लिए लगाया, मार्केट का मोमेंटम समझने के लिए लगाया, मार्केट का अंडरस्टैंडिंग में। देखो मुझे टाइम मार्केट में सक्सेस होने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगा। वाई? द ओनली रीजन, चालू है ना भाई? ओके चलो। द ओनली रीजन कि मुझे शॉर्टकट नहीं चाहिए, मुझे चाहिए मार्केट का अंडरस्टैंडिंग। जो आज मैं आपको दे रहा हूं वो पूरे Youtube में इतना परफेक्शन मुझे नहीं लगता कोई दे रहा, खुद से घिस कर ही है। क्यों? कि किसी ने भी वो चीजें नहीं सिखाई कि जो खुद वो करते, बिल्कुल किसी से नहीं है। ये बात मैं ठोक के मैं परचेस नहीं किया, क्योंकि मैंने Youtube, मैंने भी, मैं, मैं जब था, मैं जब मार्केट में ये फेजेस में जा रहा था तब मैं बहुत कम लोग थे मार्केट में जो मार्केट को सिखा रहे। सबसे ज्यादा सीखने से भी ज्यादा मुझे मिला एक किक मिली जैसे मार्केट को समझना है। अब अब आप कंपेयर करो या ना करो, आप मुझे देखो या ना देखो, समझ लो नहीं समझ लो, लेकिन आज जो मैं मार्केट के अंडरस्टैंडिंग लेके आया हूं ये मैं ठोक के बोल सकता हूं, ये मेरी खुद की है। क्यों? क्योंकि मार्केट है क्या एंड मार्केट होता क्या है, ये समझने के लिए मैंने खुद के मेरे आठ साल लगाए हैं। और इसीलिए आज मैं Youtube पे वीडियो पे जब भी, भी आता हूं तो ठोक के बोलता हूं कि कल मार्केट में बाय नहीं करना है, मार्केट ऊपर जाकर फेल होकर नीचे ही आएगा, बाय मत करके मत कुछ करो। एंड एट द एंड में मार्केट ऊपर जाता नहीं है, मार्केट नीचे आ जाता है और लॉस करता है। क्यों? मैं यही बोलता हूं, जो मैंने गलती की है आपको गलती नहीं करना है। अब कुछ लोग बोलते हैं सर क्या आप, आप, हम, आप अगर हम आपके पास आ गए तो क्या हम सीख सकते हैं मार्केट से? डैम गुड सीख सकते हैं। क्यों? क्योंकि मुझे वो चीजें पता है जो आपको समझने के लिए भी आपको सात आठ साल देने पड़ेंगे और मेरे जैसे बड़े बड़े लॉसेस करने पड़ेंगे। मैंने लगभग लगभग मार्केट में पूरे अट्ठाईस लाख, सत्ताईस लाख से लेकर अट्ठाईस लाख के लॉसेस किए। अब इतने लॉसेस आप भी अगर आप रेडी कर सकते हो तो दे दो, फिर उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप टाइम नहीं देना चाहते, पैसा नहीं देना चाहते, तो आप जब सीखते हो हमारे साथ तो आपको उसको सीखने के लिए बस तीन मंथ लगते हैं। क्यों? क्योंकि मैं वो सारी चीजें आपको ओपन करके देता हूं जो आप सीखने के लिए मार्केट को जरूरी है, जो आपको एक्चुअली में सीखना है, समझना है, without any strategy, without any indicator, naked chart को देखने का तरीका पता होना चाहिए। जो मैं बोलता हूं मार्केट साइडवेज जाएगा, मार्केट ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा। सबसे बड़ा मिस्टेक था मेरा वही कि जो मैंने कैपिटल को बहुत ज्यादा डिप्लॉय किया। उसके बाद था दूसरी गलती कि मैं ढूंढता था कि मुझे पैसे बनाने हैं, मैंने कभी ये नहीं ट्राई किया कि मुझे मार्केट को समझना है। अगर मैं पहली बार में ये सोचता कि मुझे मार्केट को समझना है तो I think मैं पैसे पैसे कम बनाता, लेकिन मैं बहुत जल्दी बनाता, बहुत जल्दी, मतलब मुझे इतना ज्यादा टाइम नहीं लगता। वो रियलिटी चीज सीखनी है तो नेकेड चार्ट का तरीका पता होना चाहिए। नेकेड चार्ट का मतलब क्या होता है? उस चार्ट में कुछ भी इंडिकेटर यूज नहीं करेंगे, कोई भी आपका सेटअप यूज नहीं करेंगे, ओनली नेकेड चार्ट को देखकर प्राइस को अंडरस्टैंड करेंगे और उसी प्राइस के साथ बिहेवियर को समझकर हम ट्रेड करेंगे। लोग बोलते हैं माइंडसेट, साइकोलॉजी, इन चीजों को ज्यादा प्रेफर करते हैं। मैं इन चीजों को बिल्कुल प्रेफर नहीं करता। तो आप सब लोग बोलोगे क्या बोलते हो सर, आपका तो माइंडसेट इतना स्ट्रांग है कि आप मार्केट को, मार्केट नीचे जा रहा होता है आप बोलते हो मार्केट गैप अप होगा तो मार्केट होता है। क्या this is seriously part of the psychology? ये seriously part of the mindset? No, this is completely part of the chart, understanding the chart, chart and chart. This is the price. अब प्राइस को देखकर चीजें जब समझते हैं तो उसको बोलते हैं लोग माइंडसेट। लेकिन माइंडसेट बिना चार्ट को देखकर आ सकता है क्या? It is impossible. इसीलिए first priority is your chart and then mindset. जब एक बार चार्ट समझ गए ना तो माइंडसेट एंड साइकोलॉजी अपने आप बनने लगेगी।
Just try to understand the thing, right क्या है और रॉन्ग क्या है। गलत चीज़ों के पीछे जाओगे तो बुरे फंसोगे, राइट चीज़ों के पीछे जाओगे तो ऑब्वियसली टाइम लगेगा, लेकिन जीतोगे जरूर। तो जीतना है तो राइट चीज़ों को पकड़ो, रियलिटी चार्ट की सीखो, मार्केट की अंडरस्टैंडिंग सीखो, चार्ट का नॉलेज सीखो, चार्ट का परफेक्शन सीखो, चार्ट का इंपॉर्टेंस सीखो, पैसा अपने आप बनने लगता है। मार्केट कहाँ जाएगा ये आपको पता होना चाहिए, मार्केट कैसे जाएगा ये आपको पता होना चाहिए। मैं क्या बोलता हूँ एनालिसिस में, कल मार्केट साइडवेज रहेगा, पैसा नहीं बनेगा, वेट करो। ऑब्वियसली बात है, मार्केट कहीं जाता नहीं है, आपने देखा है। क्यों? क्योंकि वो जो मोमेंटम है वो किस वजह से नहीं होने वाला, उसके रीजंस क्या ये मुझे पहले पता होते हैं और वो आपको बस सीखना है। That's it. इतना सीखो, पैसा आपके पॉकेट में और मार्केट आपको खुद देगा, बोला बोला कर देगा। तो just focus the chart understanding के साथ। पहला रिस्क मैनेजमेंट, कैपिटल को उतना ही यूज करो जितना आप गंवाने के बाद सो सकते हो, अच्छे से नींद ले सकते हो। दूसरा, विदाउट एनी इंडिकेटर चार्ट को सीखने का कोशिश करो। थर्ड वन, सिंपल, साइकोलॉजी और मार्केट की अंडरस्टैंडिंग जो है, माइंडसेट उसको बोलते हैं, उसको सीखने के लिए चार्ट का सहारा ले लो। विदाउट चार्ट आप कोई भी माइंडसेट, कोई भी साइकोलॉजी यूज नहीं कर सकते, कोई फायदा नहीं होने वाला। Psychology is a part of the chart understanding. तो साइकोलॉजी और माइंडसेट को समझने के लिए, जैसे एग्जांपल देता हूँ, कल अगर सोचो मार्केट गैप अप ओपन हुआ, क्या मुझे पता है कि उस गैप अप के बाद मार्केट नीचे आएगा या ऊपर जाएगा? लेकिन ये मैं कैसे देख सकता हूँ? चार्ट में। चार्ट में क्या होगा, मार्केट का ट्रेंड कौन सा, मार्केट कहाँ जाने वाला है, डायरेक्शन क्या है, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या बन रहे हैं, कोई ब्रेकआउट हुआ है क्या मार्केट में, कोई ब्रेकडाउन हुआ है क्या मार्केट में, इन सबका जो अंडरस्टैंडिंग है वही आपका माइंडसेट बिल्डअप करके देता है। तो just focus the same things again and again. Chart सीखो, सब आपके पीछे आएगा। अगर आप सब चीजें सीखोगे तो चार्ट आपका सब कभी भी सपोर्ट नहीं करेगा। तो चार्ट सीखोगे सब चीजें अपने आप आने लगेगी। तो व्हाट इज इम्पोर्टेंट, कौन सबसे ज्यादा जरूरी है और कौन रीजन है आपका पैसे बनाने का, कमेंट डाउन। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय एवरीवन, टेक केयर।